लॉस्ट बॉय वाला मोड एक ये हो जाएगा कि आपके लिए बहुत बड़ा परेशानी बन सकता है भविष्य में। आप कोई पैसा देखो, इसमें कोई पैसा ही नहीं है दोस्तों। आपको क्या लगता है, आप एक iPhone 13 आप ख़रीदा या आप कोई कस्टमर आया बोला कि मुझे सर्वर से इसको करवा दो, तो सर्वर कितना पैसा लेगा? iPhone 13, iPhone 13, 14, ये इसके पैसे सत्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, एक एक फ़ोन के पैसे तीस तीस पैंतीस हज़ार सर्वर ले रहा है और वो आपसे पहले पैसे लेगा। मतलब वो आपको ये बोलेगा कि भैया मुझे पहले पैसे दे दो, अब हुआ नहीं हुआ वो नहीं। अब आप चक्कर लगाते रहो, ईमेल करते रहो, फ़ोन करते रहो, मैसेज टाइप करो, फिर बाद में एक वीडियो बनाओगे देखो दोस्तों मेरे साथ तो धोखा हो गया। प्लीज़ इन सब में मत पड़ो iCloud। और मुझे नहीं लगता है कि यार आप हार्ड कोर टेक्नीशियन बनो। आए कैसे हैं आप सभी लोग? यार ये वीडियो iCloud पर रहने वाला है और iCloud की बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ और साथ में ये बताने वाला हूँ भैया हमें कॉल मत करो, हम ना iCloud bypass करते हैं ना किसी तरह का iCloud पे काम करते हैं और ये सब जो है डार्क साइट होता है, चोरी चकारी वाला है और 90% ये एक फेल का वर्क है। और जो भी ये iCloud पे एक वर्क करते हैं मुझे लगता है वो टेक्नीशियन ही नहीं है, वो अपने आप को बेवकूफ़ बना रहे हैं पूरी तरीके से। यार iCloud की बात किया जाए तो what is iCloud? iCloud एक तरह का एक लॉक होता है, जैसे हमारे एंड्रॉयड में लगता है एफआरपी, वैसे ही आईफोन में iCloud बोलते हैं। iCloud लगने की दो वजह होती है, या तो आप अपना पासवर्ड खुद भूल चुके हो जिसको आप रिकवर करा सकते हो, आप दुकान पे जाके अपना ये बिल दिखाकर, अपनी आईडी दिखाकर, जिससे वो आपके जो सर्वर के थ्रू आपको रिकवर हो जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। कुछ समय उसमें भी लगेगा पर हो जाएगा। इनकेस आप मुझसे बोलते हो कि सर मेरे पास तो आईडी भी नहीं है, तो फिर भैया इसमें आपको जब आपके पास में आईडी नहीं है तब आप अपना जिस दुकान से खरीदा उस दुकान से आईडी ले सकते हो। बट अगर आप सेकेंड हैंड फ़ोन iCloud खरीद रहे हो तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ इस दुनिया में कोई नहीं है, और ये आप समझ लो। दूसरी बात, अगर आपने रास्ते से उठाया हुआ फ़ोन उठाकर iCloud बना रहे हो तो मुझे लगता है कि ये एक डार्क साइड में आप आ गए हो और यहाँ आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। हो सकता है कि ये गलती की वजह से आपको बहुत बड़ा हर्जाना भुगतना पड़े, जो कि एक इलीगल बात है। सो प्लीज़ ये चीज़ भी मत करो। दोस्तों iCloud बेसिकली दो मोडों पर चलता है, जैसे एक क्लीन मोड होता है, एक लॉस्ट मोड होता है। अगर आपका फ़ोन लॉस्ट मोड में है तो समझो कि बिल्कुल नहीं छूना है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको लॉक किया गया है यूज़र के थ्रू, ठीक है। दूसरा, अगर हम बात करें क्लीन मोड वाला जो iCloud होता है, आ, अगला कि क्लीन मोड पे है तो आप उसको बाईपास या अनलॉक करा सकते हो। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि iCloud बेसिकली होता क्या है, अब उसको निकाले कैसे। तो बेसिकली इसके दो तरीके होते हैं, एक होता है टेम्प्रेरी बाईपास, एक होता है परमानेंट बाईपास। आप ध्यान रखिएगा दोनों ही बाईपास। अब iCloud में आपको पैसे चाहिए, फ्री में कुछ भी नहीं होता है। जो फ्री में टूल वर्क कर गए, जो iOS तक सपोर्ट कर गए, वो तो वहाँ तक तो ठीक है, पर जो भी नई चीज़ हो रही है, नया मार्केट में काम आ रहा है, उसके लिए आपको पैसे भरने पड़ेंगे।
What is temporary and permanent, तो अगर क्या डिफरेंस है, what is the difference between the temporary and permanent, तो अगर इसके बारे में मैं आपको बात करना चाहूँ तो दोस्तों पहला तो बात करते हैं आईफोन 5s से लेकर आईफोन एक्स तक, जो कि आप बाईपास करके, मतलब उसको पहले जेल ब्रेक करना पड़ेगा, फिर कुछ टूल्स हैं जैसे आई रिमूवल टूल हो गए, या फिर हम बात करें आई की, तो बहुत सारे टूल्स इसमें आते हैं जो सपोर्टिव होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बात करें आईफोन 5s to iPhone 6, 6 प्लस, जो कि iOS वर्जन सपोर्ट करता है 12.5.7, जहाँ तक कि हो सकता है ये जो मेरा नॉलेज है इस पर थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि मैंने वैसे बोला मैं iCloud पे काम नहीं करता हूँ, पर हो सकता है सटीक भी हो, मैं इसकी समीक्षा नहीं कर रहा। आईफोन पे अगर हम उसके ऊपर के मॉडल की बात करेंगे तो seven X, seven eight X तक के जो मॉडल हैं वो 15.7.1 iOS के हिसाब से iCloud जेल ब्रेक होकर iCloud हो जाते हैं। हालांकि मैंने अभी अपना iCloud जो है, जो आईफोन X है वो सिर्फ जेल ब्रेक किया था, क्योंकि मुझे अनबाइंड करनी थी चीज़ों को, अपने वाईफाई और बहुत सारे मॉड्यूल है उनको अनबाइंड करना था, तो उसके लिए भी हम जेल ब्रेक कर सकते हैं। मेरा कौन सा फ़ोन है जो जेल ब्रेक हो जाए और बाईपास हो जाए, तो मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ भाई, आपके पास में अगर अगर आपके पास में आईफोन 5s से X तक है तो आप उसको बाईपास करके जेल ब्रेक कर सकते हैं। अगर उसमें परमानेंट आपको सोल्यूशन चाहिए कि भैया सिम भी चल जाए, सब कुछ हो जाए, तो उसमें आपको कुछ सर्वर से करवाना पड़ेगा जिसमें आपको कुछ पैसे पे करने पड़ेंगे, और वहाँ होता है सबसे ज़्यादा नुकसान, क्योंकि वहाँ अगर गलत लोग फंस जाएँ तो आपका पैसा डूबता ही डूबता है, समय भी गया, पैसा भी गया, और ले दे के कुछ नहीं मिला, और सबको फिर गाली गलौज, सबको गालियाँ बकना। रही बात उसके ऊपर कि आईफोन X के ऊपर XS हो गया या R हो गया या मैक्स हो गया या 11 13 प्रो, तो भैया इनका जो होता है बाईपास सोल्यूशन नहीं है, इनका परमानेंट सोल्यूशन है। मतलब आपको इसको परमानेंट टेम्पर टेम्परेरी कोई सोल्यूशन नहीं है कि आप इसको जेल ब्रेक करके फिर अनलॉक, हो सकता है भविष्य में आ जाए, पर अभी ये सिर्फ सर्वर के थ्रू अनलॉक होते हैं, मतलब ये बहुत हैवी चार्ज करते हैं। और सबसे बड़ी इसमें जो खामी होती है, जो सबसे बग्स है कि ये पैसे पहले आपसे मांगेंगे। आप मेरे वीडियो छोड़ के आप हज़ारों वीडियो देख भी रहे होंगे iCloud पे, वो आपको ढेर ढेर सारी वेबसाइट दे रहे हैं। वो वेबसाइट अगर आप यहाँ पर बात करें तो पहला तो आप iCloud सर्च करेंगे तो ये जितने भी जो गोरे लोग हैं इनका वीडियो बिल्कुल मत देखिएगा, ये बहुत एब्सोल्युटली फेक होते हैं। और आप इनकी वेबसाइट में जाएंगे तो कॉन्टैक्ट पे भी आपको कुछ नहीं मिलेगा, लंदन यूके और पता नहीं कहाँ का चाइना हांगकांग का नंबर डला होगा जिस पे आप चाह कर भी बात नहीं कर पाएंगे। पहले पैसे दे देंगे, यूएस में पे कर देंगे, पेपल, अपनी क्रेडिट कार्ड या कहीं से भी, सो आपका नुकसान ही होना है। दूसरा, ये जो अनलॉकर वेबसाइट होती है, ये देखिए, ये 11 प्रो मैक्स iCloud रिमूव यहाँ पे सक्सेसफुली बता रहा है, और कितना 1 से 60 मिनट के अंदर ये सब, ये जो है टेन और शेयर, जो अगर मैं बात करूँ टेन और शेयर करके एक वेबसाइट है, तो बहुत डॉक्टर फ़ोन हो गया, तो ये सारे जो आईफोन के जो आपके वेबसाइट है 99.9 परसेंट ऑलमोस्ट फेक होती हैं। हाँ, कुछ वेबसाइट में नहीं, मैं ये नहीं बोलूँगा कि हर हर फेक होता है। बहुत सारे अच्छे यूट्यूबर्स भी हैं हमारे इंडिया के जो iCloud पे वीडियो बनाते हैं और अच्छा अच्छा बोलते हैं और अच्छी चीज़ें प्रैक्टिकली दिखाते हैं, ऐसा नहीं है। बट दोस्तों मैं सच बताऊं आपको क्यों करना है iCloud। ये iCloud एक iCloud बनाना, KG Unlock करना, ये रिपेयरिंग का भाग नहीं है। अपने आपको टेक्नीशियन मत बोलो, क्योंकि ये तो घर में बैठे हुए टेंथ क्लास का बच्चा जो आपसे ज़्यादा पढ़ा हुआ है, जो जावा सी प्लस प्लस और ये सारी ओरेकल इन सबको समझ कर भी काम कर रहा है, हो सकता है वो आपसे अच्छा काम कर ले। तो फिर आप अपनी दुकान में जाकर क्या यूट्यूब देखने जाते हो? अपनी दुकान में जाकर क्या सिर्फ यही अनलॉकिंग जो इलीगल है उसको करना है आपको? तो फिर आप अब उन चंद लोगों में से हैं जो सिर्फ कुछ दिनों तक ही इस फील्ड में टिके होते हैं, उसके बाद फील्ड से इतनी दूर हो जाते हैं, मतलब अपनी परछाई भी इस फील्ड को पढ़ने नहीं चाहते। आप किसी को बताने नहीं चाहते, ना कैमरे के सामने आना चाहते हैं, ना अपना नाम लेना चाहते हैं, क्योंकि आपको इतना बड़ा झटका लगता है बिजली का, चार हज़ार वाट का, चार हज़ार चालीस हज़ार वाट का, कि आप ज़िंदगी में आपकी पूरी काया पलट जाती है कि भाई मुझे किसी भी हाल, हाल में इस फील्ड में नहीं जाना। मैं आपको ऐसे कितने नाम बता सकता हूँ जो इस फील्ड में काम कर रहे थे और जिन्होंने हाथ जोड़ लिए इस फील्ड से। You to is this is all unlocking, और ये रीज़न है इन सब कामों की वजह से। आप बहुत लीगल होंगे, आपका कस्टमर ज़रूरी नहीं है कि आप और आपका कस्टमर दोनों ही आप प्योर हो। सकता है कि आपसे कोई तीसरी दुकान वाला करवा रहा हो, चौथी दुकान वाला करवा रहा हो। यार इस बिज़नेस में ना यही ये सबसे बड़ी मोनोपोली है जो आपके साथ हो सकती है। तो यार प्लीज़ अपनी दुकानों में एक बड़े-बड़े पोस्टर लगाइए, आज ही एक बनवाइए अपने नेम लोगों के साथ कि भैया iCloud में नहीं करूंगा, देर इज़ यहाँ पर iCloud अनलॉकिंग की बातें मत कीजिए। और अनलॉकिंग भी करवाना है तो आपको अपनी आईडी लेके आइए, उनकी फ़ोटो खींचिए, उनसे एक पेपर में साइन करवाइए, और वो पेपर आप अपने लोकल पुलिस थाने से भी ले सकते हैं। कुछ थाने हैं जो होते हैं वो हमारे जो टूल्स जो हमारे मोबाइल वाले होते हैं उनको वो अपनी तरफ से देते हैं, जिस पे आप सिग्नेचर करवा सकते हैं कि भैया ये मोबाइल आपका है, पूरी जिम्मेदारी आपकी होगी, ये फलाना ढिकाना डिमका, ये सारी चीज़ें। बट अगर आप ये नहीं करते हैं, आप बिना आईडी के काम कर रहे हैं, आप कभी सभी फ़ोन अनलॉकिंग पे ले रहे हैं, तो आप बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं अपने साथ। दोस्तों iCloud जैसे फॉर एग्जांपल आप नोटिस कीजिए, हालांकि ये किसी के साथ भी हो सकता है। देखिए मैंने फ्लिपकार्ट से एक मोबाइल खरीदा था जो कि मुझे बताया गया था कि सिम के साथ है। मैंने अपने आईफोन रिपेयरिंग कोर्स के लिए परचेज किया ताकि मैं इसमें आईसी निकाल के लगा के कुछ प्रैक्टिकली काम कर सकूं, डीएसओ से फ्रिक्वेंसी बता सकूं। पर जब बाद में जब इसको ओपन किया तो देखा कि ये iCloud पाया, पर ये क्लीन मोड पे है। अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे अच्छी वेबसाइट यहाँ पर है। आ, अगर मैं बात करूँ, आपको सिर्फ लिखना है I M E I check phone, तो आप सिर्फ I M E I check phone अगर लिखेंगे तो आपको जो यहाँ पर एक प्रो I M E I pro करके जो वेबसाइट आएगी, आप उस प्रो वेबसाइट में जाकर वहाँ पर अपना I M E I type करें तो आपको आपका मोड पता चल जाएगा, जो कि एब्सोल्युटली फ्री है। यहाँ पर अगर तो मैं जैसे फॉर एग्जांपल है, अगर मुझे I M E I पता करना है और जो मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था, देखो ये दोस्तों ये जो चीज़ हो सकती है ना किसी के साथ भी हो सकती है। हम कभी कोई फ़ोन खरीदते हैं और हम जब ऑनलाइन खरीदते हैं तो ये धोखा होता ही है, 99% धोखा हो सकता है। इसलिए हमेशा फ़ोन को ऑनलाइन करने खरीदने से बजाय ऑफलाइन खरीदो। ऑनलाइन में सस्ते की वजह से देखो लूट हो जाती है। आपने फ़ोन खरीदा, आपको लगा सिम लगा लेंगे, आप और काम कर लेंगे, पर पता चला कि iCloud लगा हुआ है। तो अब और वो भी आईफोन ऐसी, इसको ये बाईपास हो जाएगा। अब यहाँ पर मुझे इसका I M E I type करना है और चेक पे टिक करूँगा। तो देखिए यहाँ पर कुछ डिटेलिंग मेरे को यहाँ पर जो आ रही है वो आ रही है फाइंड my phone off है इसका, iCloud स्टेटस क्लीन दिखा रहे हैं यहाँ पर। तो ये ब्लैक तो ब्लैक लिस्टेड स्टेटस और iCloud स्टेटस ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर ब्लैक लिस्टेड है फ़ोन तो बिल्कुल मतलब ये समझो कि ये चोरी वाला फ़ोन है, ऑब्वियस है, जिसको सर्वर ने ही ब्लैक कर दिया है, लिस्ट ब्लैक आउट कर दिया है। और iCloud स्टेटस अगर लॉस दिखाई दे रहा है तो मतलब इसको iCloud लगवाया है यूज़र के थ्रू। तो लॉस्ट वाला मोड एक ये हो जाएगा कि आपके लिए बहुत बड़ा परेशानी बन सकता है भविष्य में। आप कोई पैसा देखो, इसमें कोई पैसा ही नहीं है दोस्तों। आपको क्या लगता है, आप एक iPhone 13 आप ख़रीदा या आप कोई कस्टमर आया बोला कि मुझे सर्वर से इसको करवा दो, तो सर्वर कितना पैसा लेगा? iphone 13, iphone 13, 14, ये इसके पैसे सत्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, एक एक फ़ोन के पैसे तीस तीस पैंतीस हज़ार सर्वर ले रहा है और वो आपसे पहले पैसे लेगा। मतलब वो आपको ये बोलेगा कि भैया मुझे पहले पैसे दे दो, अब हुआ नहीं हुआ वो नहीं, अब आप चक्कर लगाते रहो, ईमेल करते रहो, फ़ोन करते रहो, मैसेज टाइप करो, फिर बाद में एक वीडियो बनाओगे देखो दोस्तों मेरे साथ तो धोखा हो गया। प्लीज़ इन सब में मत पड़ो iCloud। और मुझे नहीं लगता है कि यार आप हार्ड कोर टेक्नीशियन बनो। आईफोन में कितना सब कुछ है करने के लिए। आईफोन का बेसमेंट बनाओ, आईफोन का सीपीयू बनाओ, आईफोन पे शॉर्टिंग निकालो, आईफोन के सॉफ्टवेयर से रिलेटेड काम करो, नैंड प्रोग्रामिंग करो, अपग्रेड करो। आईफोन में कितनी सारी चीज़ें यार करने के लिए। मैं अब मैं बिल्कुल यहाँ अपने कोर्स की बात नहीं करूँगा, ना ही सेल आउट कुछ चीज़ करने की कोशिश करूँगा, बस मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा। तो प्लीज़ इस मार्केट से बचें और iCloud के बिजनेस से बिल्कुल अपने आप को क्लीन रखें भविष्य में, क्योंकि ये वो लोग हैं जो कुछ ही चंद के मेहमान हैं, कभी भी किसी के झांसे में आकर अपना पूरा आ, अपना कैरियर इस फील्ड से बिल्कुल नमस्ते करवा लेंगे। और iCloud और KG Unlock के चक्कर में बिल्कुल ना पड़ें, इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा आपका कोई, क्योंकि अगर आप KG Unlock कर रहे हैं और सपोज़ दुकान वालों को या किसी को भी खबर पड़ती है कि भैया ये तो KG Unlock करवा रहा है, फाइनेंस के वो फ़ोन जिनको बेसिकली सही तरीका तो ये है फाइनेंस पूरा भर कर देना है, पर वो बंदा कह रहा है सर मैंने तो किसी और से खरीद लिया, तो क्यों खरीद लिया भाई आपने? आप इतने बड़े बेवकूफ़ कैसे हो सकते हो कि आपने फाइनेंस लगा हुआ लॉक खरीद लिया? तो आपने जिससे खरीदा उसको वापस करो, उससे पैसे लो। भाई सीधी सी बात है कि अगर आप ऐसा काम कर रहे हैं तो, और आप अगर ऐसे अनलॉकों को अनलॉक करने की कोशिश कर रहे हैं अपने आ, एमएमसी उठाकर, यूएफएस उठाकर उसे सील नंबर चेंज कर रहे हैं, तो ये है ना लीगल कहीं से नहीं है। आप इसको लीगली तौर पे नहीं कर सकते हैं। अगर ये चीज़ कहीं मार्केट में गलत तरीके से प्रिटेंड होगी तो आपका नाम ख़राब होगा, एक काला धब्बा जैसा आपके साथ जुड़ जाएगा। आप सच बताएंगे ना, आपको इस तरह से आपको इमेज बन जाएगी कि भैया ये तो चोरी के फ़ोन बनाता है, भाई इसका तो यही काम है। मैं यही कहना चाहूँगा हाथ जोड़ के अपने सारे टेक्नीशियन भाई को कि इस काली दुनिया से बचें और रिपेयरिंग की दुनिया में जाएं। रिपेयरिंग की दुनिया में बहुत कुछ है। देखो दोस्तों आ, सही है, मुझे आज मौका मिला तो मैं ज़रूर कहूँगा, दो तरह के लोग हैं इस फील्ड में, एक जो काम नहीं कर पा रहे हैं और एक जो जिनको काम आता है वो काम कर रहे हैं। जो काम नहीं कर पा रहे दोस्तों उनके लिए हमेशा हर चीज़ नमस्ते, हर चीज़ जीरो है। जो काम जिनको खुद ही नहीं आ रहा है, जो खुद अच्छी ले, लेवल पे नॉलेज नहीं रख रहे हैं, जो अप जो सस्ते के चक्कर में कहीं से सीख कर रहा है पर वो काम नहीं कर, जो भी है एक्स वाई जेड, तो उनके लिए ना किसी भी साबुन बेच, वो साबुन बेचने की दुकान में भी होते तो वो भी नहीं बेच पाते, बोलते साबुन बेचना तो इस दुनिया में पॉसिबल ही नहीं है भाई। वैसे ही वो इस रिपेयरिंग में कहते हैं कि रिपेयरिंग में धंधा नहीं है, कोई ग्राहक ये नहीं दे जाता, कोई वो, तुम बनाना ही नहीं चाह रहे हो, तुम कोई फ़ोन को इस लेवल पे बनाना नहीं चाह रहे हो, कोई दुकानों पर छाप नहीं लग रही तुम्हारी कि तुम इस लेवल पे फ़ोन बनाते हो तो तुम्हारे को कितना धंधा मिल सकता है। तुम कभी खुद से पोस्ट नहीं डालते हो, कोई चीज़ बनाते हो, तुम्हारे अंदर सीखने का वो नहीं है, तो आ, तुम अपना टाइम नहीं देना चाहते, तो ये सारी चीज़ें हैं। अपने अंदर दिमाग में पॉजिटिवनेस की जगह निगेटिवनेस रखते हो हर एक के बारे में, तुम अपने टेबल के अलावा दुनिया भर के बारे में सोचते हो, तो आपका भला कभी हो ही नहीं सकता है। और दूसरे लोग हैं जो सिर्फ अपने काम पर अपने आप को अपडेट करने में लगे रहते हैं, जो सिर्फ प्रैक्टिस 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 करते हैं और फिर वो एक टाइम ऐसा ले आते हैं कि वो वो क्या मार्केट में कैप्चर हो जाते हैं, मतलब कैप्चर कर लेते हैं और मार्केट में अपना नाम का सिक्का जमा देते हैं। और वो फिर ये होता ना कि आज टेक्नीशियन थे, कल रिपेयरिंग करने वाले हो गए, परसों आज टेक्नीशियन है रिपेयरिंग करने वाले, कल पढ़ाने वाले टीचर बन गए। तो भाई आप देखो कि आपको किन लोगों को मिलना है। आप ऐसे लोगों से मिलना चाहते हो जो एक धंधा नमस्ते करके आए, जो आपको भी खींच के आपके से भी धंधा छुड़वा दे, या आप एक ऐसे लोगों से मिलना चाहते हो जो अपनी धंधे में बिल्कुल ऊंचाइयों पर है, टॉप पर है, और जिसको पता है कि ये टॉप, ये जो ऊंचाइयां हैं मैंने हासिल की हैं, ये मैंने एक रात से सक्सेस से नहीं है या कोई वीडियो वायरल होने से नहीं है। दोस्तों आखिरी में जाते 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 ये कहूँगा तो प्लीज़ हमें iCloud के लिए कोई मैसेज मत करो। asiatelecom किसी भी तरह की अनलॉकिंग, किसी भी तरह के iCloud KG Unlock को सपोर्ट नहीं करता, ना ही अपने स्टूडेंट को सिखाता है, ना ही कभी बोलेगा सिखाने के लिए। और मैं तो बिल्कुल पर्सनली इन सब चीज़ों से बहुत कतई दूर हूँ। और अगर कभी ये चीज़ हमने कहीं बताई भी है तो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए बताई है, इसका हमारे से कोई रिले, रिलेशन नहीं है कि हम इसको अनलॉक करना चाहें। अब जैसे फॉर एग्जांपल ये मोबाइल भी मेरे पास आया तो ये भी मैं ना रिटर्न करने वाला हूँ।
और पैसे मिले नहीं मिले वो एक अलग बात है, पर मेरा ये फ़ोन किसी काम का नहीं है क्योंकि मुझे इसमें सिम लगा के इससे बहुत सारी फ्रिक्वेंसियों को चेक करना था जो कि मुझे अपने कोर्स के अंदर डालना है। खैर मैं दूसरा फ़ोन ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं किसी भी तरीके से अनलॉकिंग के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता हूँ। हाँ, आप जेल देखो, सिर्फ जेल ब्रेक करना अनलॉकिंग के लिए नहीं है, जेल ब्रेक बहुत कारणों की वजह से भी किया जाता है। जैसे हमारे फ़ोनों में हमें वाईफाई अनबाउंड करनी है, आईफोन एक्स के अंदर तो जेल ब्रेक हो जाता है तो हम उसको अनबाइंड जेल ब्रेक करके भी कर सकते हैं। आप उसको आ, आप जेल ब्रेक करने के बाद आप अपने जो वी आप अपने जो जेसी आपका पी थर्टीन या जो जे आपके जो जेसी के प्रोग्रामर होते हैं, जेल ब्रेक करने के बाद आपको जे जेल ब्रेक करने का जो जेसी के प्रोग्रामर होते हैं आप उससे उसको अनबाइंड कर सकते हैं। और अनबाइंड जेल ब्रेक करने से अनलॉक नहीं हो जाएगा, पर जेल ब्रेक करने के बाद आप उसको अनबाइंड कर सकते हैं। तो वो कैसे क्या करना है वो सीखो, और रिपेयरिंग बहुत कुछ है, आप उसमें जाइए और ये काली दुनिया से बचिए, इसमें सिर्फ नुकसान है। सो आई होप कि आपको इस वीडियो से नॉलेज मिला हो और आपको कोई निगेटिव बात इस वीडियो से सुनने को नहीं मिली हो और सिर्फ सीखने को मिला हो। यही बस इस चैनल का उद्देश्य है। Thank you very much. इस चैनल से सीखते रहिए और ऐसे अब मैं थोड़े थोड़े वीडियो डालता रहूँगा जिसमें मैं मार्केट के काम और कैसे बिजनेस को बढ़ाना है, तो ये चीज़ें अपडेट होने के लिए आपके साथ मैं मिलता रहूँगा। तो कि वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, क्योंकि आपके कमेंटों के आधार पर वीडियो बनाऊँगा। अब आप जिस तरह के वीडियो कमेंट डालेंगे तो उस तरह के मैं वीडियो बनाऊँगा। चलो ठीक है, थैंक यू वेरी मच.